जय श्री कृष्णा। आप सभी का दिन शुभ और मंगलमय हो। सभी एकादशी की तरह पौष पुत्रदा एकादशी के दिन भी भगवान श्री हरि की पूजा अर्चना की जाती है, लेकिन एकादशी का व्रत तभी सफल माना जाता है जब आप विधि विधान से पूजा करने के साथ ही नियम पूर्वक और शुभ समय पर इस व्रत का पारण करते हैं, यानी अपना उपवास खोलते हैं। पारण करने के बाद ही व्रत सफल और संपन्न माना जाता है। तो आज जानिए कि कब, कैसे और किस शुभ मुहूर्त में आप पुत्रदा एकादशी व्रत का पारणा कर सकते हैं। उससे पहले जानिए कि किन-किन बातों का ध्यान आपको पारणा करने से पहले रखना चाहिए। एकादशी के पारण में की गई जरा सी भूल से भी व्रत का फल प्राप्त नहीं होता है, इसलिए निर्धारित समय और विधि पूर्वक ही व्रत का पारण करना चाहिए। व्रत खोलने की विधि को पारण कहते हैं और व्रत का पारण हमेशा सूर्योदय के बाद ही किया जाता है। हरिवासर के समय व्रत नहीं खोला जाता है और द्वादशी तिथि की पहली एक चौथाई तिथि को हरिवासर कहते हैं। हरिवासर समाप्त होने के बाद ही व्रत पारणा करना चाहिए। पुत्रदा एकादशी का व्रत खोलने से पहले स्नान करना चाहिए, फिर भगवान विष्णु का पूजन करना चाहिए। पुत्रदा एकादशी की पूजा में चढ़ाए गए भोग और प्रसाद से ही व्रत खोलना चाहिए और भगवान को आप जब भी भोग लगाएं उस भोग के साथ में तुलसी के पत्ते अवश्य रखें, क्योंकि बिना तुलसी जी के भगवान विष्णु अपनी पूजा या अपना भोग स्वीकार नहीं करते हैं। द्वादशी तिथि के दिन यदि रविवार ना हो तो तुलसी जी के पौधे की पूजा करके तुलसी जी के पौधे में एक लोटा जल भी अर्पित करना चाहिए और तुलसी जी की पूजा करके तुलसी जी को भी भोग लगाना चाहिए। व्रत का पारण करने से पहले अपनी सामर्थ्य के अनुसार आसपास मंदिर में पुजारी जी को या किसी गरीब को कोई भी दान दक्षिणा आप जरूर दें। चींटियों को आटा शक्कर डालें, गौ माता को हरा चारा, घास, मटर या फिर आप गुड़ और रोटी या कोई भी पीला फल खिलाएं। उसके बाद ही आप अपना व्रत का पारणा करें। ऐसा करने से भगवान श्री हरि प्रसन्न होते हैं और आपके जीवन के सभी दुख हर लेते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इस बार 21 जनवरी रविवार के दिन पुत्रदा एकादशी का उपवास रखा गया है और उपवास केवल एक ही दिन रखा गया है। जो भी गृहस्थ जन हो या वैष्णव संप्रदाय के इस्कॉन से जुड़े हुए लोग हों, उन्होंने भी इसी दिन उपवास रखा है। ऐसे में अगले दिन यानी 22 जनवरी सोमवार के दिन व्रत का पारणा किया जाएगा। इस बार 22 जनवरी वैसे भी बहुत खास होने वाली है, बहुत ही शुभ होने वाली है, सबके लिए मंगलदायी होने वाली है। इसलिए व्रत पारणा मुहूर्त के बारे में बताने से पहले मेरा आप सभी से अनुरोध है कि इस बार आप 22 जनवरी सोमवार को अपने घर पर राम ज्योति अवश्य जलाएं, श्री राम जी की पूजा करें, अपने घर में जितने हो सके उतने दीपक जलाएं, आसपास अंधेरा ना रखें और धूमधाम से बहुत खुशी के साथ इस दिन को आप मनाएं, क्योंकि रामलला इतने इंतज़ार के बाद, इतने अथक प्रयासों के बाद और इतने बलिदानों के बाद आखिरकार अपने स्थल पर अपने मंदिर में विराजमान होने जा रहे हैं। इस दिन को आप यादगार जरूर बनाएं और सभी का सम्मान करें। जितना हो सके गरीब जरूरतमंद व्यक्तियों की आप सहायता करें। आसपास ऐसे लोग जो दीपक जलाने में समर्थ नहीं हैं, बहुत निर्धन हैं, अगर हो सके तो आप ऐसे लोगों की सहायता जरूर करें ताकि वो लोग भी अपने घर पर दीप जला सकें और खुशी मना सकें। 22 जनवरी सोमवार को सूर्योदय होगा सुबह सात बजकर तेरह मिनट पर और सूर्यास्त होगा शाम छह बजकर दो मिनट पर। हरिवासर का जो समय है वो सोमवार को सुबह दो बजे तक समाप्त हो जाएगा और राहु काल का जो समय है, जो अशुभ मुहूर्त माना जाता है, सुबह साढ़े सात से नौ बजे तक रहेगा। व्रत पारणा आप कर सकते हैं सोमवार को सुबह सात बजकर तेरह मिनट से नौ बजकर पचास मिनट के बीच में। वैसे तो सुबह का समय ही उत्तम माना जाता है। किसी कारण से अगर आप सुबह के समय अपना उपवास ना खोल पाएँ तो ऐसे में आप दोपहर में एक से तीन बजे के बीच में भी ये उपवास खोल सकते हैं, क्योंकि आज सोमवार को द्वादशी तिथि सारा दिन रहने वाली है। वैसे कोशिश करें कि आप सुबह के समय ही अपना उपवास खोलें। जिन लोगों का सोमवार के दिन भी उपवास हो और एकादशी का उपवास भी आपने रखा हो, तो ऐसे में आप व्रत का पारणा कैसे करेंगे ये भी आप जान लीजिए। ऐसे में आप सुबह के समय विधि विधान से भगवान श्री हरि की पूजा करें। पहले आपको एकादशी व्रत का पारणा करना चाहिए, उसके बाद दूसरा व्रत प्रारंभ करना चाहिए। तो भगवान श्री हरि की विधि विधान से पूजा करें, भगवान को भोग लगाएं, दान की सामग्री जो भी आप दान देना चाहते हो उसे भी मंदिर में रखें। हाथ जोड़कर सच्चे मन से आप भगवान श्री हरि से प्रार्थना करें कि वे आपके द्वारा रखे गए एकादशी उपवास को स्वीकार करें, उसका पुण्य आपको प्रदान करें। आपके जीवन में कोई समस्या हो, संतान से जुड़ी समस्या हो, तो उसके निवारण के लिए भी आप प्रार्थना करें। साथ ही माँ लक्ष्मी जी का भी पूजन करें, माँ लक्ष्मी जी से भी प्रार्थना करें। ऐसा करने से घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। फिर आप भगवान को तुलसी पत्र का, जल का, साबूदाने की खीर का या साबूदाने की खिचड़ी का, जिसमें मिर्च ना हो, ध्यान रखें। वैसे तो मीठा ही भगवान को अर्पित किया जाता है, मीठी चीज़ों का ही भोग लगाया जाता है। अगर आप मीठी चीज़ों का भोग नहीं लगा रहे हैं, नमक से बनी कोई वस्तु का भोग लगा रहे हैं, तो उसमें मिर्च ना हो, जैसे कि आप साबूदाने की खिचड़ी का या फिर चावल की खिचड़ी का भोग लगा रहे हो तो उसमें मिर्च ना डालें।
इस प्रकार से आप भोग लगाएं। मीठी चीज़ों का भोग लगा रहे हो या नमकीन चीज़ों का भोग लगा रहे हो, एक तुलसी का पत्ता भोग के साथ में रखें। भगवान को भोग और जल दोनों स्वीकार करने का आग्रह करें। उसके बाद उसी को प्रसाद रूप में ग्रहण करके आप मंदिर में ही अपना उपवास खोलें। यदि आप दूसरा व्रत रख रहे हैं तो ध्यान रखें, नमकीन चीज़ों का ना तो भोग लगाएं और ना ही खुद ग्रहण करें। उस समय ऐसी अवस्था में आप पंचामृत का भोग भगवान को लगा सकते हैं और दूध से बनी मिठाई का, मावे से बनी मिठाई का भोग आप लगा सकते हैं। गुड़ का भोग भी आप भगवान को लगा सकते हैं। गुड़ के साथ में तुलसी जी के पत्ते जरूर रखें और उसी के साथ में आप अपना उपवास खोलें। एक तुलसी का पत्ता और थोड़ा सा जल आप पहले पानी के साथ निकल लें। उसके बाद आप अपने दूसरे व्रत की पूजा करें और इस प्रकार से फिर आप दूसरे व्रत का पालन भी दिन भर करके और जैसा भी आप भोजन दूसरे व्रत में यानी सोमवार के व्रत में ग्रहण करते हैं, शाम के समय आप वो भोजन ग्रहण कर सकते हैं या फलाहार कर सकते हैं। जो लोग केवल एकादशी व्रत का पारणा सोमवार के दिन करना चाहते हो, उन्हें भी सुबह के समय भगवान को मीठी वस्तुओं का भोग लगाना चाहिए और उसी को प्रसाद रूप में ग्रहण करके अपना उपवास खोलना चाहिए और उसके कुछ देर बाद ही आपको साधारण भोजन करना चाहिए। भोजन कोशिश करें कि द्वादशी को भी केवल एक समय करें। शाम के समय आवश्यकता हो तो फल, दूध, चाय वगैरह आप ले सकते हैं और यदि आपके लिए ऐसा करना संभव ना हो, कोई स्वास्थ्य समस्या हो, तो फिर आप हल्का फुल्का भोजन शाम के समय ले सकते हैं। भूल कर भी द्वादशी तिथि के दिन लहसुन प्याज का या किसी भी प्रकार के अशुद्ध भोजन का आप सेवन ना करें। दान में दी जाने वाली सामग्रियों में आप पीले रंग की कोई ना कोई वस्तु जरूर रखें। भूल से भी मिर्च का दान इस दिन ना करें। दान में आप पीले वस्त्र, पीली मिठाइयों का, गुड़, घी या हल्दी का और काले या सफ़ेद तिलों का दान कर सकते हैं। इस दिन भूल कर भी आपको पुराने वस्त्रों का या बासी भोजन का दान नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से दोष लगता है और आपका जो व्रत है वो भी अधूरा ही माना जाता है। कई बार ऐसा होता है कि आसपास दान देने की सुविधा ना हो, आप समय पर दान ना दे पाए हो और अपना व्रत भी खोलना चाहते हो, तो ऐसे में आप जो भी सामग्री है उसे आप उठाकर रख लें और उसके बाद व्रत का पारणा कर लें। उसके बाद जब भी आपके पास समय हो या जब भी आपके लिए पॉसिबल हो, उस समय दान की जो सामग्री है वो किसी योग्य व्यक्ति को अवश्य दे दें। ये थी व्रत पारणा की संपूर्ण जानकारी। उम्मीद है जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करने के साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और हमारे चैनल पर आजकल पद्म पुराण की कथाओं के अलावा आने वाले माघ महीने में माघ मास महात्म्य की कथाएं भी सुनाई जाएंगी। सुबह के समय आपको हर महीने के महात्म्य की कथाएं सुनाई जाती हैं। उम्मीद है आप हमारे चैनल पर ये कथाएं सुन रहे होंगे। नहीं सुनी है तो एक बार आप इन कथाओं को भी अवश्य अपना प्यार दीजिएगा और अपना कीमती समय इन कथाओं के लिए जरूर निकालिएगा।